हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं अमित कुमार, मैं अपने YouTube channel Hub Study Point में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आई होप कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। और यह इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन यानी भारतीय संविधान पर यह पहला प्रैक्टिस सेट है जो कि आपके यूपीएससी, यूपीपीएससी और अन्य स्टेट लेवल की जितनी भी परीक्षाएं होती हैं उन उन सभी एग्जाम्स के लिए आपके लिए बेनिफिट रहने वाला है। तो इसमें 25 प्रश्नों की एक श्रृंखला दी गई है। इस 25 प्रश्न यह बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको आप पूरा अंत तक जरूर देखें। ठीक है, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन बराबर मिलता रहे। तो ये रहा आपके सामने पहला प्रश्न। तो यहाँ पर पहला प्रश्न दिया गया है कि भारतीय सिविल सेवा सेवा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है। भारत सरकार अधिनियम 1919 में भारतीय सिविल सेवा के लिए एक अलग परीक्षा का प्रावधान किया गया है जो भारत में ही होनी थी, बिल्कुल सही है। भारतीय सिविल सेवा में 1941 में भारतीयों का प्रतिशत यूरोप वासियों से अधिक था, यह भी कथन सही है। दोनों दिए गए कथन यहाँ पर सही हैं। तो हमारा आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। और यह आपके R O A R O pre 2021 में प्रश्न पूछा गया था। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न रहा आपके सामने ये, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे के संबंध में निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प का चयन करिए। इसे 20 जून अठारह सौ बानवे, अधिनियम तो अठारह सौ बानवे में आया गया था, लेकिन जो लागू किया गया था वह लागू किया गया था तीन फरवरी नाइन एटीन नाइन्टी थ्री यानी अठारह सौ तिरानवे में। इस तरह से पहला वाला स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। कुल 24 सदस्यों में से गैर सरकारी सदस्यों की संख्या पाँच थी, तो पाँच नहीं थी, गैर सदस्यों की जो टोटल संख्या थी वह कितनी थी, दस थी। तो इसलिए दूसरा वाला स्टेटमेंट भी क्या हो गया, तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया, दूसरा भी गलत हो गया। सदस्यों को पूरक प्रश्न पूछने का अधिकार दिया गया, नहीं, सदस्यों को पूरक प्रश्न पूछने का अधिकार नहीं दिया गया था, नहीं दिया गया था। ठीक है, जो नोटिस पर प्रश्न होते थे उसी पर अधिकार दिया गया था कि छः दिन पूर्व जो नोटिस पर प्रश्न है उनसे पूछने का अधिकार है, लेकिन पूरक प्रश्न पूछने का अधिकार बिल्कुल भी नहीं दिया गया था। यानी तीसरा स्टेटमेंट भी गलत हो जाएगा। तो सही विकल्प चुनना है तो यहाँ पर एक भी विकल्प सही नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर होना चाहिए एक भी विकल्प सही नहीं है। ठीक है, कोई भी विकल्प, कोई भी विकल्प सही नहीं है। ठीक है, तो हमारा आंसर यह हो जाएगा, कोई भी विकल्प सही नहीं है। चलिए प्रश्न नंबर तीन की तरफ बढ़ते हैं। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने। संविधान सभा के चुने हुए अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो अस्थायी अध्यक्ष के रूप में थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अस्थायी सदस्य थे संविधान सभा को, जो 11 दिसंबर 1946 यानी 1946 1946 11 दिसंबर को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अस्थायी अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। वहीं डॉक्टर सच्चिदानंद जो सिन्हा है यहाँ पर, ठीक है, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा यहाँ पर जो ऑप्शन में दिया है, यह दो दिन दो दिन पहले यानी 9 दिसंबर 1946 को अस्थायी सदस्य थे, अस्थायी सदस्य थे संविधान सभा के, अस्थायी अध्यक्ष थे। ठीक है, तो अस्थायी सदस्य सदस्य क्या, अस्थायी अध्यक्ष के रूप में थे। और अध्यक्ष के रूप में कौन थे? तो अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था। ठीक है, तो इस तरह से हमारा जो आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा सी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। संविधान सभा, संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता किसने की? तो पहली जो बैठक की अध्यक्षता की गई, तो मैंने अभी बताया कि जब प्रथम बैठक की अध्यक्षता की गई थी तो उसमें कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद। ठीक है, तो याद रखेंगे जब प्रथम बैठक की गई थी संविधान सभा की तो उसके अध्यक्ष कौन थे? तो उसके अध्यक्ष थे डॉक्टर सच्चिदानंद। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा? सी वाला, ये ध्यान में आपको रखना है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ये रहा आपके सामने फाइव। क्रिप्स मिशन के प्रस्तावों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संविधान सभा में प्रांतीय विधानसभाओं तथा साथ ही भारतीय रिया, रियासतों द्वारा नामित सदस्य होंगे। तो यहाँ पे एक चीज़ यहाँ पे थोड़ा गलत है। संविधान सभा में जो प्रांतीय विधानसभा के सदस्य हैं, ठीक है, ये निर्वाचित होंगे, ये नामित नहीं होंगे। क्या होंगे? निर्वाचित, यानी इनका निर्वाचन होगा। ठीक है, तो प्रांतीय विधानसभाओं का क्या होगा? निर्वाचन होगा, और जबकि भारतीय रियासतों द्वारा जो होंगे वो नामित सदस्य होंगे। तो दो चीज़ें होंगी, प्रांतीय विधानसभाओं के सदस्यों का निर्वाचन और भारतीय रियासतों द्वारा नामित सदस्य होंगे। यानी इस तरह से पहला स्टेटमेंट क्या हो गया? गलत हो गया। नया संविधान स्वीकार करने के लिए जो भी प्रांत तैयार नहीं होगा उसे यह अधिकार होगा कि अपनी भावी स्थिति के बारे में ब्रिटेन के साथ अलग संधि पर हस्ताक्षर करे। तो दूसरा वाला स्टेटमेंट सही है। तो यहाँ पे हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा? तो हमारा आंसर बी वाला आंसर केवल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो दूसरा स्टेटमेंट सही है, पहला स्टेटमेंट गलत है।
चले अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। ये रहा आपके सामने अगला प्रश्न। जवाहरलाल नेहरू ने भारत की संविधान सभा की किस बैठक में उद्देश्य प्रस्ताव रखा था? तो यह प्रस्ताव रखा था पांचवी बैठक में। कब रखा था? पांचवी बैठक में यह प्रस्ताव जो है रखा गया था। और पांचवी जो यह प्रस्ताव रखा गया था कब रखा गया था? तो यह तेरह दिसंबर 1946 यानी 1946। तो 13 दिसंबर 1946 को पांचवी भारतीय संविधान सभा की बैठक की गई और इस बैठक का, इसी बैठक में उद्देश्य, उद्देशिका या जो उद्देशिका जिसे आप जानते हैं प्रस्तावना, यह यहीं से लिया गया है। तो इस तरह से हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा? डी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। ये रहा आपके सामने अगला प्रश्न। भारतीय संविधान, भारतीय संविधान को बनाने हेतु भारतीय संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन किए गए थे? तो टोटल अधिवेशन किए गए थे कुल बारह। बारह में से ग्यारह, ग्यारह जो अधिवेशन हैं, ग्यारह अधिवेशन और एक जो शेष अधिवेशन है जब 26 जनवरी को लागू किया गया, सॉरी 24 जनवरी 1950, 24 जनवरी 1950 को अंतिम रूप से जो है संविधान सभा को समवेत किया गया। यानी टोटल कुल जो है 12 अधिवेशन कुल किए गए थे। तो यहाँ पे हमारा आंसर सी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। चले क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ चलते हैं। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन नंबर एट। भारतीय संविधान के निर्माण के समय संवैधानिक सलाहकार कौन थे? यह आप देखिए, यह प्रश्न काफ़ी बार जो है पूछा गया है। तो संवैधानिक सलाहकार कौन थे यह पूछा जा रहा है। तो यह थे B N Rao. B N Rao जिसे बेनेगल नरसिंह राव कहा जाता है, इनका पूरा नाम था बेनेगल नरसिंह राव। ठीक है, बेनेगल नरसिंह राव। ठीक है, तो यह इनके द्वारा संवैधानिक सलाहकार के रूप में थे भारतीय संविधान के निर्माण के समय। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। भारतीय संविधान का प्रथम प्रारूप तैयार किया गया था। यह आपके यूपी लोअर सबऑर्डिनेट 2009 में प्रश्न पूछा गया। तो यह भी किसके द्वारा किया गया था? तो बी एन राव के द्वारा किया गया था। ठीक है, और बी एन राव द्वारा जो भारतीय संविधान का प्रारूप तैयार किया गया उसमें कुल दो आर्टिकल थे, यानी अनुच्छेद थे। ठीक है, कुल कितने अनुच्छेद थे? दो अनुच्छेद थे और प्लस तेरह अनुसूचियां थीं। वर्तमान समय में कितनी अनुसूचियां हैं? बारह अनुसूचियां हैं। लेकिन बी एन राव द्वारा जो भारतीय संविधान का प्रारूप तैयार किया गया था उसमें अनुसूचियों की संख्या कुल कितनी थी? तेरह अनुसूचियां थीं और दो सौ तिरालीस क्या थे? अनुच्छेद थे, आर्टिकल थे। चलिए प्रश्न नंबर दस देखते हैं। ये रहा आपके सामने।
निम्नलिखित में से किसने कहा था, एक संविधान एक मशीन की तरह बेजान चीज़ है, इसमें वे लोग जीवन फूंकते हैं जो इसका नियंत्रण करते हैं। भारत में सब कुछ ईमानदार लोगों की आवश्यकता है जिनके लिए राष्ट्रहित ही सर्वोपरि है। ठीक है, तो यह कथन जो है महात्मा गांधी द्वारा दिया गया था। इस तरह से हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, डी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, सूची एक और सूची दो को मिलान करके सही उत्तर का आपको यहाँ पर चयन करना है। मूल अधिकार, तो मूल अधिकार के अध्यक्ष कौन थे, यानी यहाँ पे कुछ जो है समिति बनाई गई थी संविधान सभा से समिति, तो मूल अधिकार जो समिति थी इसके अध्यक्ष कौन थे, तो इसके अध्यक्ष थे सरदार पटेल, यानी ए का क्या हो जाएगा, तो ए का हो जाएगा चार। ठीक है, ए का क्या हो जाएगा, चार। कार्य संचालन के समय डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, यानी बी का हो जाएगा तीन, और संघ शक्ति के जो है जवाहरलाल नेहरू थे, यानी ये हो जाएगा आपका दो, और प्रारूप के समिति के जो थे वह डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, यानी ये हो जाएगा चार, चार के बाद तीन, तीन के बाद दो, तो चार तीन दो एक, मतलब हमारा आंसर पहला वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व ये रहा आपके सामने। <clears throat> भारत के संविधान में उद्देशिका का विचार लिया गया है, तो उद्देशिका का जो विचार लिया गया है वह कहाँ से लिया गया है? ठीक है, इटली के संविधान से, कनाडा के संविधान से, फ्रांस के संविधान से, या फिर यूएसए के संविधान से। तो यह यूएसए यानी यूएसए के संविधान से लिया गया है। ठीक है, तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, डी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ चलते हैं। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन नंबर थर्टीन। भारतीय संविधान में राज्यों का संघ की संकल्पना को प्राप्त किया गया है, तो यह ब्रिटिश नॉर्थ अमेरिका अधिनियम से लिया गया। ब्रिटिश नॉर्थ अमेरिका का मतलब कनाडा, ब्रिटिश नॉर्थ अमेरिका अधिनियम का मतलब क्या होता है, कनाडा से। ठीक है, तो राज्यों का जो संघ है इसकी जो संकल्पना ली गई है वह कहाँ से ली गई है, कनाडा एक्ट से जो है संबंधित है। इस तरह से हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, सी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर ये रहा आपके सामने क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। भारत ने समवर्ती सूची की संकल्पना कहाँ से ली गई है, कहाँ से उद्धृत है? तो जो समवर्ती सूची की जो संकल्पना है यह ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है, यानी हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, सी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन ये रहा आपके सामने।
निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ प्रावधान दिया गया है, एक तरफ स्रोत दिया है। कौन सा प्रावधान किस स्रोत से या किस कहाँ, किस देश के संविधान से लिया गया है? ठीक है, मौलिक अधिकार की अगर हम बात करें तो मौलिक अधिकार का जो संविधान लिया गया है, ठीक है, वह संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है, बिल्कुल सही है, करेक्ट है। राज्य के नीति निदेशक तत्व आयरलैंड से लिए गए हैं, बिल्कुल करेक्ट है, सही है। केंद्र की अवशिष्ट शक्तियां, तो ये ऑस्ट्रेलिया से नहीं लिया गया है, ये कनाडा से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? कनाडा। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए था? कनाडा। ठीक है, तो अवशिष्ट जो शक्तियां हैं केंद्र की वो कनाडा से ली गई हैं। तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा? तो हमारा आंसर यहाँ पर सी वाला आंसर हो जाएगा, जो कि सही करेक्ट नहीं है। आपातकालीन शक्तियां जर्मनी से ली गई हैं, बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन ये रहा आपके सामने। भारतीय संविधान में सन्निहित मूल अधिकारों की अवधारणा किस देश के संविधान से ग्रहण की गई है? फ्रांस से, संयुक्त राज्य अमेरिका से, ब्रिटेन से या फिर रूस से? तो यहाँ पर भारतीय संविधान में जो सन्निहित मूल अधिकार है, तो मूल अधिकार कहाँ से लिया गया है? तो यह लिया गया है यूएसए यानी संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट सेवनटीन, भारत का संविधान सबसे अधिक लंबा हो गया है, बिल्कुल सही बात है। पूरे विश्व में सबसे सम, सबसे लंबा संविधान किस देश का है? अपने भारत का ही है। मौलिक अधिकारों का अध्याय अमेरिकन संविधान के मॉडल से लिया गया है, यह भी बिल्कुल सही है। मौलिक अधिकार जो लिए गए हैं वो अमेरिका के संविधान के मॉडल से लिए गए हैं। ठीक है, तो भारत का संविधान, अच्छा अब ये मौलिक अधिकार है तो केवल मौलिक अधिकार के कारण थोड़ी भारत का संविधान लंबा हो गया, तो इसका ये सही स्पष्टीकरण नहीं है। है तो दोनों ही स्टेटमेंट सही, लेकिन सही स्पष्टीकरण नहीं है, यानी हमारा जो आंसर हो जाएगा वह बी वाला आंसर हो जाएगा। ए और आर दोनों सही हैं, किंतु यह आर जो है एक ही सही व्याख्या नहीं करता है। चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन ये रहा आपके सामने। क्वेश्चन नंबर एटीन, निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? तो एक तरफ नागरिकता, नागरिकता संविधान के भाग दो से संबंधित है, बिल्कुल सही है। मौलिक अधिकार संविधान के भाग तीन से संबंधित है। मौलिक कर्तव्य संविधान के भाग छः ए से नहीं संबंधित है, यहाँ पे हो जाएगा चार ए, छः ए नहीं बल्कि चार ए से संबंधित है। और राज्य का जो है वह संविधान के भाग चार से संबंधित है, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे हमारा सी वाला आंसर यहाँ पर जो है इनकरेक्ट है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित है? संविधान का दूसरा भाग, यह मौलिक अधिकार से संबंधित नहीं है। संविधान का जो दूसरा भाग है वह नागरिकता से संबंधित है। किससे संबंधित है? नागरिकता से।
ठीक है, तो संविधान का जो दूसरा भाग है नागरिकता से संबंधित है, बल्कि जो मौलिक अधिकार है, मौलिक अधिकार तीसरे से संबंधित है, नागरिकता दूसरे भाग से संबंधित है। ठीक है, और बाकी मौलिक कर्तव्य यह चौथे से संबंधित है, बिल्कुल सही है यहाँ पर, यानी सी वाला ऑप्शन सही है। संविधान का जो पांचवा भाग है, पांचवा जो भाग है यह आपके संघ से यानी संघ से संबंधित है, और राज्य का जो नीति निदेशक तत्व है वह आपके भाग चार में है। ठीक है, राज्य का जो नीति निदेशक सिद्धांत है वह भाग चार में है। तो इस तरह से हमारा आंसर सबसे सही कौन सा है, तो सी वाला आंसर सही है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, भारतीय संविधान का भाग 16 संबंधित है। तो भाग 16 जो है किससे संबंधित है? प्रशासनिक अधिकरण से, अखिल भारतीय सेवाओं से, या फिर वित्त आयोग से, या फिर कुछ वर्गों के विशेष उपबंधों से। तो यहाँ पर हमारा आंसर डी वाला हो जाएगा, कुछ वर्गों के विशेष उपबंधों से यहाँ पर संबंधित है भाग 16। क्वेश्चन नंबर 21 ये रहा आपके सामने, मूल भारतीय संविधान में कितने भाग, अनुच्छेद और अनुसूची थे? यानी जब संविधान, मूल संविधान यानी जब संविधान बनकर के तैयार हुआ तो उस समय कुल कितने भाग थे, कितने अनुच्छेद थे और कितनी अनुसूचियां थीं? तो 22 भाग थे, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे और 8 अनुसूची थी। यह अपने भारत, भारतीय मूल संविधान में जो है निहित है। तो मूल संविधान में 22 भाग थे, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे और 8 अनुसूची थे। वर्तमान समय में कितने हैं? तो 22 भाग ही हैं, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं, लेकिन अनुसूचियों की संख्या 8 से बढ़कर के 12 हो गई हैं। चलिए अगला प्रश्न, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अखिल भारतीय सेवाओं का प्रावधान किया गया है? तो यह प्रावधान किया गया है अनुच्छेद 312, यानी हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा? बी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चले अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, निम्नलिखित, निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? अनुच्छेद उनतालीस से समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता से संबंधित है, तो बिल्कुल सही है यहाँ पर। अनुच्छेद 40 ग्राम पंचायतों का संगठन संबंधित है, बिल्कुल सही है, यह भी स्टेटमेंट दिया गया कैसा है, सही है। अनुच्छेद 44 समान नागरिक संहिता को प्रदर्शित करता है, यह भी सही है। अनुच्छेद 48 न्यायपालिका का कार्य पालिका से पृथक्करण, तो यहाँ पे ये जो स्टेटमेंट दिया गया है तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि अनुच्छेद 48 जो है वह कृषि एवं पशुपालन के संगठन से है। किससे? यह कृषि एवं पशुपालन, कृषि एवं पशुपालन के संगठन से संबंधित है।
ठीक है, और जबकि ये जो न्यायपालिका और कार्यपालिका है, तो न्यायपालिका और ये जो कार्यपालिका का जो पृथक्करण है यह संबंधित है आर्टिकल नंबर 50 यानी आर्टिकल नंबर 50 से संबंधित है। ठीक, चलिए अगले प्रश्न, क्वेश्चन नंबर ये 24, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में केंद्र शासित प्रदेशों के लिए उच्च न्यायालय का प्रावधान किया गया है? तो यह आर्टिकल नंबर भारतीय संविधान के किस अनु केंद्र शासित प्रदेशों के लिए उच्च न्यायालय, तो केंद्र शासित प्रदेशों के लिए उच्च न्यायालय का जो गठन किया गया है वह आर्टिकल नंबर 241 में किया गया है। ठीक है, 241 में। वहीं 240 में अगर हम बात करें तो यह राष्ट्रपति की शक्ति का जो है, राष्ट्रपति को शक्ति प्रदान करता है। राष्ट्रपति राष्ट्रपति को शक्ति प्रदान करता है किसके संबंध में? संघ एवं राज्य क्षेत्र के संबंध में। संघ एवं राज्य क्षेत्र के संबंध के बीच में शक्ति प्रदान करता है राष्ट्रपति को। अनुच्छेद जो 242 है यहाँ पर, यह निरसित से संबंधित है। और अनुच्छेद यहाँ पे आर्टिकल नंबर 239 जो है संघ राज्य क्षेत्रों का प्रशासन से संबंधित है। संघ एवं राज्य क्षेत्रों राज्य क्षेत्रों का प्रशासन से संबंधित है। ठीक है, तो इस तरह से हमारा आंसर यहाँ पे कौन सा हो जाएगा? बी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, भारतीय संविधान में, तो भारतीय संविधान में आप जानते हैं कुल वर्तमान समय में कितनी अनुसूचियां हैं? तो ये कुल बारह अनुसूचियां हैं। अगर यही भारतीय संविधान के बजाय यहाँ पे लिखा होता कि भारतीय मूल संविधान में क्या लिखा होता है, भारतीय भारतीय मूल संविधान, तब कितना हो जाता? तब हमारा आंसर यहाँ पे होता आठ। भारतीय मूल संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां थी? आठ थी। वर्तमान समय में कुल कितनी हैं? बारह अनुसूचियां हैं। तो ये रहे आज के आपके पच्चीस प्रश्न। आपको प्रश्न कभी सभी कैसे लगे सभी एक बार कमेंट कर देंगे, और आप मेरे चैनल Hub Study Point को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन जो है बराबर मिलता रहे। तब तक आप स्वस्थ रहिए, सावधान रहिए। जय हिंद।